Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप UPSC civil services की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से news को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी news को कवर किया जाता है। pib की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाली स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे civil services के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं Current Affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। तो गाइस कैसे हो आप सभी लोग? होपफुली सभी लोग बढ़िया होंगे, सभी की तैयारी अच्छी चल रही होगी। इस समय सभी से मेरी बार-बार रिक्वेस्ट है कि बाहर मत निकलिए अनटिल अनलेस एकदम ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो, क्योंकि कोरोना वायरस की स्थिति गाइस बहुत ज़्यादा ख़राब होती जा रही है। अपने फैमिली मेम्बर्स को बोलो और ख़ुद भी फॉलो करो कि बाहर नहीं निकलना है। भले ही आपको कोविड नाइन्टीन के सिम्टम हो या ना हो, आप स्टीम लेते रहें, दिन में दो बार गार्गल करते रहें और काढ़ा पीते रहें। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आपके नाक से लेकर ये जो ये वाला जो एरिया होता है ना, आपके थ्रोट का, गले का जो एरिया होता है, इस चीज़ को आपको साफ रखना है बिल्कुल, राइट। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत स्थिति खराब है, सेकेंड वेव बहुत ख़राब है, इसको बिल्कुल मजाक में मत लो। और उन लोगों से पूछो जिन लोग के घर में घटना घटी है, मतलब कि जिन लोग के घर में अनफॉर्चुनेटली किसी की डेथ हुई है कोरोना वायरस के कारण, उनसे पूछो, आपको पता लगेगा कि कितना डेंजरस है ये कोरोना वायरस। तो सेफ रहो, पढ़ाई करते रहो, प्रीलिम्स नज़दीक है, 56 डेज आई थिंक बस आपके बचे हुए हैं, जिसमें आपको फोड़ना है, मतलब इस बार क्लियर करना है। और रिवीजन होपफुली आप सभी लोगों ने शुरू कर दिया होगा, टेस्ट सीरीज के पेपर्स लगाने शुरू कर दिए होंगे, एनालिसिस करना शुरू कर दी होगी। तो बढ़िया अच्छे से अपनी तैयारी रखो, कोई भी डिफिकल्टी आती है मुझसे कांटेक्ट में रहो, पूछो मुझसे। अपना जो डिस्कशन ग्रुप है वहाँ पर मैंने ऑलरेडी आप लोग के लिए दिया हुआ है प्लेटफॉर्म, जहाँ पर आप डिस्कस करते हैं कोई भी डिफिकल्टी अगर आपको आती है तो। तो इस बार एग्जामिनेशन क्रैक करना है, बट क्रैक तभी होगा जब आप हेल्दी रहो, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस है ये इंसान को कोलैप्स कर दे रहा है, मतलब कि आप बेड पर पड़े ही रह जाओगे तो उसमें आपके 3 4 5 दिन तो डेफिनेटली वेस्ट होने ही होने कम से कम, राइट। तो थोड़ा ध्यान रखो अपना। चलो एनीवेज, अब अपन लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो पेपर वन के टॉपिक से शुरू करेंगे। आसाम में भूकंप आया है, इसकी हम लोग थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं। अर्थक्वेक हम लोग को 6.4 मैग्नीट्यूड का आसाम में देखने को मिला है अभी रिसेंटली, रिक्टर स्केल पर 6.2, 6.4 मैग्नीट्यूड का। और इसका एपिसेंटर जो है तो प्रिलिमिनरी एनालिसिस के थ्रू ये चीज पता लग, लगी गई है, यानी कि अभी जब प्रारंभिक विश्लेषण जब इसका किया गया तो पता लगा कि कोपिली फॉल्ट जो हम लोग को हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट के पास देखने को मिलता है, कोपिली फॉल्ट, तो वहां पर यह घटना घटी है कोपिली फॉल्ट में। तो कोपिली फॉल्ट के पास ये घटना घटी है, राइट, असम के अंदर। तो क्वेश्चन ये आएगा कोपिली फॉल्ट कहां पर है, तो आसाम थोड़ा सा ध्यान में रखना, ठीक है। और ये एरिया जो है वो सिस्मिकली बहुत ज्यादा एक्टिव है, यहाँ पर सबसे ज्यादा मतलब सेस्मिक हजार्ड जोन 5 हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि जो सेस्मिक हजार्ड जो होता है उस जोन 5 के अंदर ही आ जाता है। आपको पता होगा कि इंडिया के अंदर अलग अलग सेस्मिक जोन्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। जोन्स क्यों डिवाइड बनाए गए हैं, तो ये कैटेगराइज करने के लिए कि कितने कम रिचर स्केल का अर्थक्वेक कहां पर आता है, तो ये जोन 5 के अंदर आता है, राइट। तो यहाँ पर टेक्टोनिक कोलिजनल एक्टिविटीज हम लोग को देखने को मिलती है। कोलिजन होता है इंडियन प्लेट सबडक्ट का यूरेशियन प्लेट के अंडर, यानी कि इंडियन प्लेट जो है वो यूरेशियन प्लेट के अंडर जा रही है, यानी कि उसके बीनीथ जा रही है, नीचे जा रही है, राइट। तो वो चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है, तो जिस कारण से एक यहाँ पर शॉक क्रिएट होता है और जिस कारण से अर्थक्वेक हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो इसके बारे में पता ही होगा आपने, अर्थक्वेक के बारे में बेसिक चीजें पढ़ी होंगी तो इसकी आपको जानकारी ऑलरेडी होगी। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आसाम के अंदर ये अर्थक्वेक हम लोग को देखने को मिला है। बट हम लोग थोड़ी सी चर्चा करेंगे हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट के बारे में, राइट। जैसे मैंने भी आपको बताया कि हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट के नजदीक ही हम लोग को कोपिली फॉल्ट देखने को मिल रहा है, जहां पर ये इसका एपिसेंटर पाया गया, यानी कि जहां से अर्थक्वेक शुरू हुआ। तो ये जो एच एफ टी जो है, हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट जो है, इसे मेन फ्रंटल थ्रस्ट भी कहा जाता है। ये एक जियोलॉजिकल फॉल्ट है, ये इंडिया और यूरेशियन टेक्टोनिक प्लेट जो है उसकी बाउंड्री पर हम लोग को ये देखने को मिलता है, ये वाला frontal thrust, Himalayan frontal thrust.
फॉल्ट क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है? तो फॉल्ट एक फ्रैक्चर होता है, राइट। एक फ्रैक्चर हम लोग को, एक दरार हम लोग को देखने को मिलती है। तो जो भी क्रस्ट जो होता है ना, धरती का सबसे ऊपर वाली लेयर कौन सी होती है, क्रस्ट होती है, राइट। तो क्रस्ट के जो ब्लॉक्स जो होते हैं उसी पर ही ये फ्रैक्चर क्रिएट होता है, धरती के ऊपर वाली लेयर पर ये दरार जो है वो क्रिएट होती है, राइट। और ये मूव करती है, या तो ऐसे मूव करेगी, एक दूसरे के विपरीत मूव करेगी, या आगे पीछे विपरीत मूव करेगी। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, पैरेलल या एक दूसरे के दूर मूव करेगी, राइट। तो इस प्रकार की हम लोग को इसमें देखने को मिलती है। अब जब दूर मूव करती है, या जैसे कि कई बार ऐसा भी होता है कि एकदम से आपस में टकराती है, राइट। दो फॉल्ट्स हैं, यानी कि दो दरारें हैं, वो आपस में एक दूसरे के नजदीक जा रही हैं, तो एक जो होती है वो उसके नीचे चली जाती है। जैसे मैंने अभी आपको बताया इस केस में, जैसे कि इंडियन प्लेट जो है उसका सबडक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है यूरेशियन प्लेट में, इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट के नीचे जा रही है, राइट। तो ये वाली चीज इस प्रकार से, तो ऐसा होता है ये, तो तब हम लोग को अर्थक्वेक वगैरह देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में। और आज की रेट में क्या आवश्यकता है, तो नॉर्थ ईस्ट जो है ये यहाँ पर हाईएस्ट सिस्मोलॉजिकल जोन हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि सबसे ज्यादा अर्थक्वेक और इस प्रकार की जो एक्टिविटी होती है वो नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र में हम लोग को सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। तो कांस्टेंट अर्थक्वेक के लिए प्रिपेयर करना बहुत ज्यादा जरूरी है हर लेवल पर। तो यहाँ पर डिजास्टर मैनेजमेंट बहुत अच्छा होना जरूरी है, राइट। और कंटिन्यूअस टेक्टोनिक स्ट्रेस जो है वो यहाँ पर फॉल्ट लाइंस पर हमेशा हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि ये वाली यहाँ की जो दरारें हैं, यानी कि जो फॉल्ट लाइंस जो हम लोग को देखने को मिल रही है वहाँ पर कंटिन्यूअसली स्ट्रेस बना रहता है, जिस कारण से भूकंप आने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर डिजास्टर मैनेजमेंट को बेटर करना है, प्रिपेयर होकर चलना है। और हिस्टोरिकली और इंस्ट्रूमेंटली यहाँ पर अर्थक्वेक का डेटा ये चीज़ बताता है, यानी कि पहले, पहले के समय पे ऐतिहासिक तौर पर भी और यंत्रवत दर्ज पर भी, इंस्ट्रूमेंट के तौर पर भी, यानी कि जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ना अर्थक्वेक के रिकॉर्ड करने के लिए, तो उसके थ्रू डेटा ये बताता है कि इस क्षेत्र पर कई बार मॉडरेट से लेकर लार्ज अर्थक्वेक देखने को मिल चुके हैं। और वर्स्ट जो अर्थक्वेक आया है वो ग्रेट आसाम तिब्बत अर्थक्वेक हम लोग को देखने को मिला है, जो कि इंडिपेंडेंस डे 1950 का जो था उस समय रिकॉर्ड किया गया था, सबसे वर्स्ट अर्थक्वेक अभी तक का। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई है, तो इसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए, राइट। तो ये चीज़ है Assam के अर्थक्वेक से रिलेटेड, राइट, ध्यान में रखिएगा। और पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ एक ही टॉपिक है। अब हम लोग पेपर टू के टॉपिक्स को कवर करने जा रहे हैं। अब गाइस बात करेंगे Vehicle Scrappage Policy के बारे में, वाहन कबाड़ नीति के बारे में। तो जो पुरानी गाड़ियां जो है गाइस वो हमारी सड़कों पर ना चलें, क्योंकि पुरानी गाड़ियों से पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, आप सभी लोग जानते हैं इसके बारे में। तो पुरानी गाड़ियां हमारी सड़कों पर ना चलें, इसके लिए सरकार लेकर आई Vehicle Scrappage Policy, ये नीति लेकर आई, वाहन कबाड़ नीति।
कि लोग बाग जो है वो उस कबाड़ में अपनी गाड़ी को दे दें और फिर वहां से उस, वो गाड़ी जो है, जैसे कि गाड़ी में जो स्टील वगैरह जो होता है वो निकाल लिया जाए, राइट, जिससे कि रीयूज कर सके हम लोग स्टील को और वेरियस प्रोडक्ट्स को गाड़ी के, और एक तरह से गाड़ी को पूरा क्रैश कर दिया जाए, क्रश कर दिया जाए गाड़ियों को पूरा, राइट, और उसके फिर प्रोडक्ट्स का दूसरी चीज में यानी कि उसको रिन्यू करने में उपयोग में लिया जाए। तो ये वाली बात है। तो ये पॉलिसी है, बट मैं आपको पहले पॉलिसी के बारे में डिटेल में समझाता हूँ, फिर समझाता हूँ कि ये टॉपिक हमें news में क्यों देखने को मिला था। तो वाहन कबाड़ नीति के बारे में क्या बात हम लोग को देखने को मिलती है, तो देखो इस नीति के अनुसार पुरानी गाड़ियां जो है, पुराने वाहन जो हैं, उनका फिर से पंजीकरण किए जाने से पहले इनके लिए एक फिटनेस टेस्ट पास करना होगा। मतलब कि ओल्ड व्हीकल्स को फिटनेस टेस्ट पास करना होगा अगर उन्हें अपनी गाड़ियों को दोबारा से री रजिस्टर करवाना है तो, राइट। और 15 साल से अधिक पुराने सरकारी वाहनों तथा 20 साल से अधिक पुराने निजी वाहनों को तोड़ दिया जाएगा। तो जो प्राइवेट गाड़ी जो है, जो 20 साल से पुरानी है, राइट, तो उन्हें स्क्रैप कर दिया जाएगा। और 15 साल से ज्यादा पुरानी अगर गाड़ी है, कमर्शियल व्हीकल है, सरकारी कमर्शियल व्हीकल्स 15 साल से ज्यादा पुरानी, तो उन्हें हटा दिया जाएगा। यानी कि 15 साल और 20 साल से पुरानी गाड़ियां हमारी सड़कों पर नहीं दौड़नी चाहिए, इस उद्देश्य से यह पॉलिसी लाई गई। और डिसइंसेंटिव के तौर पर, मतलब कि अगर जो भी लोग फिर से रजिस्ट्रेशन अगर करवाना चाहते हैं दोबारा से अपनी पुरानी गाड़ियों का, जि-, जिनकी उम्र 15 साल या उससे ज्यादा की है, तो सामने वाले को ज्यादा री रजिस्ट्रेशन फीस चुकानी होगी, यानी कि उसकी जो री रजिस्ट्रेशन फीस जो होगी वो बहुत ज्यादा होगी, राइट। तो ये वाली बात यहां पर बताई गई है। इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट ने एडवाइस किया है कि जो भी लोग अपनी पुरानी गाड़ियों को स्क्रैप करते हैं, यानी कि अपनी प-, पुरानी गाड़ियों को दे देते हैं स्क्रैप करने के लिए, तो उनको कमर्शियल व्हीकल के लिए 15% तक रोड टैक्स रिबेट मिलेगा, यानी कि रोड टैक्स जो है उनका वापस हो जाएगा 15% तक, राइट। और 25% तक पर्सनल व्हीकल्स के लिए उनका रोड टैक्स रिबेट हो जाएगा, यानी कि उनकी अगर पर्सनल गाड़ी है तो 25% तक रोड टैक्स रिबेट कर देंगे और कमर्शियल गाड़ी है तो 15% तक रोड टैक्स उनका रिबेट कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से स्टेट गवर्नमेंट ने एडवाइस किया है, राइट, कि अगर पुराने वाहनों के मालिक द्वारा पुराने और अनफिट वाहनों को हटाने के लिए प्रोत्साहन देने के लिए कि लोग बाग जो है वो अपनी पुरानी गाड़ियों को चेंज कर दें, राइट, तो इसके लिए उन्हें टैक्स में रिबेट जो है वो देने की बात की गई है, राइट। तो ये थी पूरी पॉलिसी। तो आसान भाषा में पॉलिसी का मेन फोकस क्या है कि लोग बाग अपनी पुरानी गाड़ियों को स्क्रैप कर, कर दें और उसके बदले में उनको इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाता है। बट अभी क्रिसल रिसर्च की एनालिसिस ने यह चीज बताया कि केंद्र की जो ये पॉलिसी है, ये जो फ्रेट ट्रांसपोर्टर जो होते हैं, माल भाड़ा ट्रांसपोर्टर जो होते हैं, इनके द्वारा पुराने वाहनों को बदलने के लिए कतार में लगाने की संभावना नहीं है। यानी कि जो फ्रेट ट्रांसपोर्टर हैं वो अपनी पुरानी गाड़ियों को स्क्रैप करने के लिए नहीं देना चाह रहे हैं।
राइट। स्क्रैपेज वॉल्यूम जो है बस, बसों का, यात्री वाहनों का और दो पहिया वाहनों के, के लिए स्क्रैप किए जाने की मात्रा भी सीमित ही रहेगी, यानी कि ये जो स्क्रैप पॉलिसी जो है ये सक्सेसफुल नहीं होने वाली है, ऐसा क्रिसिल ने मेंशन किया है। क्रिसिल का कहना है कि स्क्रैप पॉलिसी सक्सेस नहीं होगी। अब क्यों सक्सेस नहीं होगी, इसके पीछे का क्या कारण है, तो आपको समझाते हैं। तो जो इशू है नई पॉलिसी से रिलेटेड, तो इसमें बताया कि एक तो लिमिटेड इंसेंटिव है, राइट, लिमिटेड इंसेंटिव यानी कि अच्छा इंसेंटिव नहीं मिल रहा है आ, लोगों को, यानी कि जो भी लोग अपनी गाड़ी को अगर स्क्रैप कराना चाहते हैं तो उनको उतना अच्छा इंसेंटिव नहीं मिल रहा है, यानी कि फायदेमंद डील उनके लिए नहीं है, राइट। और पुअर कॉस्ट है इकोनॉमिक्स की ट्रक्स के लिए, यानी कि ट्रक की जो लागत है उसकी कॉस्ट भी जो है वो काफी कम है, तो इसलिए लोग नहीं चाह रहे, जो फ्रेट ट्रांसपोर्टर्स हैं वो नहीं चाह रहे कि वो स्क्रैप करवाएं अपनी गाड़ियों को। और मेन चीज इसके पीछे की क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि जैसे कि अगर पंद्रह साल से पुरानी गाड़ियों को अगर वो स्क्रैप करते हैं, तो जैसे कि अगर हम लोग बात करें छोटी सी कार की, तो अगर छोटी कार अगर स्क्रैप होती है तो सत्तर हजार रुपये उस सामने वाले व्यक्ति को, ओनर को मिलेंगे, ठीक है, स्क्रैप करने के लिए। बट अगर वो ओनर अपनी गाड़ी को बेचता है, वही गाड़ी को, सेम गाड़ी को बाहर मार्केट में रीसेल करता है, तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड उसको मिल जाएगा। तो इसलिए वो बोल रहे हैं कि ये वाली डील उनके लिए अट्रैक्टिव नहीं, क्योंकि उनके लिए तो बेचना फायदेमंद है गाड़ी को रेदर देन स्क्रैप करना, तो फिर वो स्क्रैप नहीं करना चाह रहे हैं, राइट, गाड़ियों को स्क्रैप के लिए नहीं देना चाह रहे हैं। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई। और दूसरी बात, दूसरी, दूसरे जो सेगमेंट्स है उसका जो वॉल्यूम है वो भी एड्रेसेबल नहीं है, राइट, मतलब कि जो दूसरी कैटेगरी के जो गाड़ियां हैं तो उनके वॉल्यूम्स के बारे में भी जानकारी नहीं है, डेटा अवेलेबल नहीं है। तो ये वाली बात यहां पर बताई जा रही है। तो आज की डेट में क्या चीज करनी चाहिए, तो इन सब कारणों को देखते हुए स्क्रैपिंग नीति को पूरी तरह से लागू करने के लिए हमें जिन वाहनों का जीवन समाप्त हो चुका है, यानी कि जिन वाहनों की लाइफ जो है वो एंड हो चुकी है, राइट, इनको सड़कों से हटाने के संदर्भ में एक व्यापक योजना तैयार करनी चाहिए, यानी कि एक बेहतरीन स्कीम जो है वो लेकर आनी चाहिए कि जिसके चलते पुरानी गाड़ियों को हम लोग सड़कों से हटा सकें। माल भाड़ा ट्रांसपोर्टर, जो फ्रेट ट्रांसपोर्टर जो हैं, उनको एक पर्याप्त एवं उत्साही वित्तीय सहायता दिए जाने की आवश्यकता है, मतलब कि उनको एक स्ट्रॉन्गर फाइनेंशियल सपोर्ट हम प्रोवाइड कराएं, यानी कि एक अच्छा इंसेंटिव मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग प्रोवाइड कराएं। जैसे मैंने आपको बताया उनको प्रॉब्लम क्या हो रही है कि बाहर मार्केट में अगर वो गाड़ी बेचेंगे तो उनको ज्यादा पैसे मिलेंगे, स्क्रैप कराएंगे तो उन्हें कम पैसे मिलेंगे। तो बाहर मार्केट में जो रेट चल रहा है उससे थोड़ा सा ज्यादा रेट अगर बढ़ा के हम दे दें तो लोग बाग एग्री हो जाएंगे स्क्रैप करने के लिए अपनी गाड़ी को, राइट। तो ये वाली बात है। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि जब तक पुराने वाहनों के बेड़े सड़क से नहीं हटाए जाएंगे तब तक बी एस सिक्स वाहन लागू करने का लाभ पूरी तरह से नहीं मिल पाएगा। तो आज की डेट में बी एस सिक्स को अगर हमें लागू करना है, और आप जानते हैं बी एस सिक्स एनवायरमेंट के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है और अच्छा भी है, तो उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि पुरानी गाड़ियों को हटाना सड़कों से, राइट। पुरानी गाड़ी, क्योंकि पुरानी गाड़ी पॉल्यूशन बहुत ज्यादा करती है, उनसे सल्फर और कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ज्यादा निकलता है, राइट, जिससे पॉल्यूटेंट्स बहुत ज्यादा निकलता है और उसके कारण से पॉल्यूशन हमें देखने को मिलता है। तो अगर सरकार को अपनी बी एस सिक्स को, अ, सक्सेसफुली इंप्लीमेंट करना है, अचीव करना है, तो उसके लिए उन्हें पुरानी गाड़ी हटाना पड़ेगा। और उसके लिए मेन चीज जो है वो यही है कि इंसेंटिव अच्छा प्रोवाइड कराओ, क्योंकि इशू सिर्फ यही है सामने वाले व्यक्ति को। देखो एक कॉमन मैन है, उसको तो इशू यही होगा ना कि यार यार सरकार को अगर मैं दे रहा हूँ, स्क्रैप करवा रहा हूँ पॉलिसी, अ, अपनी, मतलब स्क्रैप पॉलिसी के थ्रू अगर अपनी कार दे रहा हूँ तो मुझे कम पैसे मिल रहे हैं, बट अगर कार को अपनी रीसेल कर रहा हूँ तो ज्यादा पैसे मिल रहे हैं, तो सामने वाला व्यक्ति तो रीसेल ही करेगा ना, क्योंकि उसको तो अपने प्रॉफिट चाहिए। तो सरकार को मार्केट वैल्यू को देखते हुए अपनी, अपनी जो स्क्रैप की जो वैल्यू है वो बढ़ानी चाहिए, तब जाकर लोग अट्रैक्ट होकर, अ, जो है वो स्क्रैप पॉलिसी में आएंगे, राइट, पार्टिसिपेट करेंगे। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए अच्छे से, ठीक है। अब बताया जा रहा है कि नेताओं द्वारा संसदीय समिति की बैठक बुलाए जाने की मांग की गई है। हालांकि ये मांग बैठक हो चुकी है, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली कोरोना वायरस को लेकर एक बैठक कंडक्ट करी है। तो एमपीज ने अपील किया है राज्यसभा के चेयरमैन एम वेंकैया नायडू को और लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी को, इनसे कहा है कि अलाउ करो वर्चुअल मीटिंग को पार्लियामेंट्री पैनल्स की, राइट। तो कंट्री आज की रेट में सेकेंड वेव फेस कर रही है कोरोना वायरस पेंडेमिक की, और अभी तक कोई भी स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग जो है वो इतने महीने हो चुके हैं अभी तक नहीं हुई है। तो इसको लेकर चिंता जताई गई थी, बट अभी ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने एक मीटिंग कंडक्ट कर, कर ली है जिसके बारे में हम लोग आने वाले दिनों में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। बट मैं आपको समझाता हूं कि ये संसदीय समिति होती क्या है, पार्लियामेंट्री कमिटीज होती क्या है। तो पार्लियामेंट्री कमेटी जो है गाइस, ये एक प्रकार की कमेटी होती है जिसे अपॉइंट किया जाता है या इलेक्ट किया जाता है हाउस के द्वारा या नॉमिनेट किया जाता है स्पीकर के द्वारा, जो कि स्पीकर के डायरेक्शन के अंडर काम करती है और ये अपनी रिपोर्ट हाउस को प्रेजेंट करती है या फिर स्पीकर को, अ, और सेक्रेटेरिएट को प्रेजेंट करती है। अब देखो आसान भाषा में मैं आपको समझाऊं तो ये एक कमेटी होती है, पार्लियामेंट्री कमेटी, यानी कि एक ऐसी कमेटी होती है पार्लियामेंट की जिसको एक कार्य सौंपा जाता है, जिस पर वो प्रॉपर रिसर्च करती है और प्रॉपर उस पर रिपोर्ट जारी करके फिर हाउस पे प्रेजेंट करती है। और पार्लियामेंट्री कमेटी जो होती है दो प्रकार की होती है, स्टैंडिंग कमेटी और एडहॉक कमेटी। इसमें सिंपल सा डिफरेंस ये है, स्टैंडिंग कमेटी परमानेंट नेचर की होती है, यानी कि वो कमेटी हमेशा रहेगी, बट एडहॉक कमेटी जो होती है वो एक स्पेसिफिक टास्क के लिए होती है। जैसे कि आज की डेट में कोरोना वायरस तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है। अब कोरोना वायरस तो ऐसा नहीं है कि वो पूरी जिंदगी भर रहेगा, राइट, हम तो उसको अच्छी मतलब हरा ही देंगे कोरोना वायरस को, राइट, पेंडेमिक है ये, और ऐसा नहीं है कि पहले था ये कोरोना वायरस, नहीं था, अभी अभी आया, अभी अभी एक इशू हम लोग को देखने को मिला है। तो कोरोना वायरस को लेकर एक एडहॉक कमेटी यानी कि टेम्पररी कमेटी बना दी जाएगी कि कोरोना वायरस को टैकल करने के लिए कमेटी अपनी, अपना सजेशन दे। तो वो कमेटी के अंदर एक्सपर्ट्स होंगे, वो, अ, पूरी चीजों की जांच करेंगे, चेक करेंगे, साइंटिस्ट रिसर्चर्स उस कमेटी के अंदर वो शामिल कर लेंगे, राइट। अ, फिर उसके बाद एक रिपोर्ट त-, तैयार करके सरकार को देंगे। तो ये वाली कमेटी क्या होगी, जैसे ही अपनी रिपोर्ट तैयार करेगी एडहॉक कमेटी खत्म हो जाएगी। तो सिंपल सी चीज ध्यान में रखना, स्टैंडिंग कमेटी और एडहॉक कमेटी में सिर्फ एक ही डिफरेंस है, एडहॉक कमेटी जो होती है वो टेम्पररी नेचर की होती है, जैसे ही उसका टास्क कंप्लीट हो जाता है वो कमेटी, अ, एग्जिस्ट कर देती है, यानी कि हट जाती है, ठीक है। तो वही चीज अभी बताई जा रही है। तो स्टैंडिंग कमेटी जो होती है वो इलेक्ट की जाती है, अपॉइंट की जाती है हर साल या पीरियोडिकली कुछ कुछ समय पर, राइट, और उन कार्य करने के लिए, और मोर और लेस ये कंटिन्यू बेसिस की होती है, यानी कि परमानेंट नेचर की होती है। और एडहॉक कमेटी जो होती है इसे अपॉइंट किया जाता है एडहॉक बेसिस पर, यानी कि जब भी, भी इसकी आवश्यकता पड़ती है, तब ये कमेटी आती है और अपना काम करने के बाद सीज टू एग्जिट, यानी कि कमेटी चली जाती है जैसे ही वो अपने टास्क को कंप्लीट कर देती है जो भी टास्क उसको असाइन किया गया होता है। तो ये वाली चीज हम लोग को इसकी देखने को मिलती है। और इससे रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चीज मेंशन्ड है क्या इस पार्लियामेंट्री कमेटी से रिलेटेड? तो हाँ, पार्लियामेंट्री कमेटी के बारे में आर्टिकल 105 के अंदर मेंशन्ड है, राइट, जिसमें पार्लियामेंट के प्रिविलेजेस के बारे में बात की गई है। और आर्टिकल 118 में मेंशन्ड है, जिसके अंदर मेंशन्ड है कि पार्लियामेंट जो है उसके पास अथॉरिटी है कि वो रूल्स बना सकती है अपने प्रोसीजर को और अपने बिजनेस को कंडक्ट करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए, राइट। तो इस, इस प्रोविजन के अंदर पार्लियामेंट्री कमिटीज हमें देखने को मिलती हैं, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और स्टैंडिंग कमेटी के कंपोजिशन की थोड़ी सी हम लोग बात करें, इनके संरचनाओं की बात करें, तो आपको बता दें कि अभी हम लोग के पास टोटल 24 स्टैंडिंग कमिटीज हम लोग को देखने को मिलती है, स्थायी समिति, राइट, यानी कि जो कंटिन्यूअस बेसिस पर होती है, समय समय पर इसको अपॉइंट किया जाता है। और इनके क्षेत्र अधिकार जो होते हैं उसमें भारत सरकार की सभी मंत्रालय और विभाग आते हैं, तो इसका ज्यूरिसडिक्शन सभी मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट के पास हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। और 13वीं लोकसभा के अकॉर्डिंग 45 मेंबर्स हर एक डिपार्टमेंटली रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी में हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जिनमें से 45 मेंबर में से 30 मेंबर नॉमिनेट किए जाते हैं लोकसभा से और 15 मेंबर नॉमिनेट किए जाते हैं राज्यसभा से। तो ये वाली चीज भी आपको इसकी पता होनी चाहिए। इसके अलावा स्टैंडिंग कमेटी का जब रीऑर्गेनाइजेशन जो हुआ था और जुलाई 2004 में, उसके बाद से इन कमेटी के पास, हर एक कमेटी के पास 31 मेंबर तो होते ही हैं। 21 मेंबर लोकसभा से लिए जाते हैं और 10 मेंबर राज्यसभा से लिए जाते हैं, और उन्हें स्पीकर नॉमिनेट करते हैं लोकसभा के और चेयरमैन राज्यसभा के नॉमिनेट करते हैं। और इन कमेटी को मैक्सिमम एक पीरियड के लिए इनका गठन किया जाता है इन कमेटी का। तो ये चीज भी ध्यान में रखना कि मैक्सिमम एक वर्ष के लिए ये कमेटी गठित होती है, फिर दोबारा से इन कमेटी को जो है वो हर साल जो है वो एस्टैब्लिश कर दिया जाता है, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और जब एस्टैब्लिश किया जाता है तो इनके मेंबर्स जो होते हैं वो भी चेंज होते हैं। इसके अलावा फाइनेंशियल कमिटीज जो होती हैं, वित्तीय समिति जो होती हैं, उनमें किस प्रकार से मेंबर होते हैं, तो इन कमेटी के अंदर 30 मेंबर हम लोग को देखने को मिलते हैं और ये सभी के सभी मेंबर जो होते हैं वो लोकसभा के होते हैं। तो याद रखना, फाइनेंशियल कमेटी के अंदर सभी मेंबर लोकसभा के होते हैं और टोटल इसमें 30 मेंबर हम लोग को देखने को मिलते हैं। और दोनों ही पब्लिक अकाउंट कमेटी में और कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग में 22 मेंबर होते हैं दोनों में ही, और जिनमें से 15 मेंबर लोकसभा से लिए जाते हैं और 7 मेंबर राज्यसभा से लिए जाते हैं। तो ये सब आपको ये इंपॉर्टेंट कमिटीज है जिनके बारे में ऑलरेडी पहले civil services पूछ चुकी है, तो इस, इसका जो फैक्चुअल डेटा है वो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान में रखना जरूरी है। अब गाइस बात करेंगे हम लोग आर्टिकल 217।
के बारे में काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये टॉपिक news में क्यों आया था वो मैं थोड़ी देर से समझाता हूँ। पहले मैं आप लोग को Article 217 क्लॉज 1 के बारे में एक्सप्लेन करता हूँ। तो जो जजेस होते हैं हाई कोर्ट के, उनके अपॉइंटमेंट और उनकी सर्विस कंडीशन के बारे में ये आर्टिकल कहता है। क्या कहता है ये? तो ये बोलता है कि हाई कोर्ट के जो जजेस जो होते हैं उन्हें ऑनरेबल प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट ये चीज ध्यान में रखना, हर एक जज जो होते हैं हाई कोर्ट के उन्हें ऑनरेबल प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। और अगर किसी हाई कोर्ट में अगर चीफ जस्टिस को अपॉइंट करने की बात होती है तो उस समय honourable president chief justice of India के साथ कंसल्ट करते हैं और स्टेट के गवर्नर के साथ कंसल्ट करते हैं, फिर chief justice of high court को अपॉइंट करते हैं। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट। अगर किसी ऐसे जज की बात हो रही है चीफ जस्टिस को छोड़कर, यानी कि chief justice of high court को छोड़कर किसी और हाई कोर्ट के जज को अपॉइंट करने की बात हो रही है, तो उस समय chief justice of high court जो होते हैं, उस समय present chief justice of high court जो होते हैं उनके साथ ऑनरेबल प्रेसिडेंट कंसल्ट करके किसी जज को अपॉइंट करते हैं, राइट। या गवर्नर उनके साथ, प्रेसिडेंट के बिहाफ में गवर्नर उनके साथ कंसल्ट करके फिर उस जज को अपॉइंट करते हैं। और या फिर एडिशनल जज की बात हो रही हो या एक्टिंग जज की बात हो रही हो, जिसके बारे में Article 224 में प्रोवाइडेड है, तो उसमें यह भी मेंशन है कि जब तक कोई जो जज है उनकी उम्र 62 साल या उससे ज्यादा की नहीं होती तब तक जो है वो अपॉइंट होते हैं, यानी कि तब तक वो अपना कार्य करते हैं, राइट। तो ये वाली चीज इसमें हम लोग को देखने को मिलती है। मतलब ये उनकी जो मैक्सिमम जो रिटायरमेंट की जो एज लिमिट है वो 62 ईयर्स की हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो इसके बारे में Article 224 में भी मेंशन्ड है। बट आपको यहाँ पर मेन चीज ये चीज समझनी है कि जो चीफ जस्टिस जो होते हैं, अगर उन्हें हाई, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को अगर अपॉइंट करना है तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट स्टेट के गवर्नर के साथ और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ कंसल्ट करेंगे, फिर chief justice of high court को अपॉइंट करेंगे। But chief justice of high court के अलावा किसी जज को अपॉइंट करने की बात होती है तो उस समय ऑनरेबल प्रेसिडेंट, वैसे तो गवर्नर करते हैं बट कहा जाता है कि ऑनरेबल प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट कर रहे हैं, बट आपको एग्जैक्टली बताऊं तो गवर्नर जो है वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ कंसल्ट करके उसको जज को अपॉइंट करते हैं। बट फिर भी प्रेसिडेंट का नाम होता है, बट इन प्रैक्टिस सिर्फ गवर्नर ही इस प्रकार से कंसल्ट करते हैं। तो ये वाली चीज आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, और जजेस जो होते हैं अगर उन्हें रिजाइन करना होता है तो उन्हें किसे रेजिग्नेशन लेटर देना होगा, तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट उन्हें अपॉइंट करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि ऑनरेबल प्रेसिडेंट ही सभी जजेस जो होते हैं उनको अपॉइंट करते हैं। तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट को राइटिंग में रेजिग्नेशन देंगे एक कोई जज और फिर वो अपने ऑफिस से रिजाइन कर सकते हैं। और जज को इवन रिमूव भी किया जा सकता है उनके ऑफिस से प्रेसिडेंट के द्वारा ही। और इसके बारे में Article 124 क्लॉज 4 में लिखा है कि किस प्रकार से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है, तो वही रिमूवल की प्रोसेस हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है। और अगर ऑनरेबल प्रेसिडेंट किसी जज को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जज अपॉइंट कर देते हैं या फिर ऑनरेबल प्रेसिडेंट उसे दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफर कर देते हैं इंडिया के अंदर ही किसी जज को, तो उनका जो ऑफिस जो होता है वो वेकेट हो जाता है, राइट। तो मतलब रिक्त हो, हो जाएगा उनका ऑफिस, यानी कि उनकी जो पोजीशन होती है, उनकी जो सीट होती है, ऑफिस होता है, वो खाली हो जाता है। तो ये कुछ हम लोग को चीज़ें देखने को मिलती है जिसके थ्रू जो जजेस जो होते हैं उनके ऑफिस वेकेंट हो जाते हैं, राइट, खाली हो जाते हैं। और 62 ईयर्स उनकी मैक्सिमम एज होती है, ये वाली बात यहाँ पर बताई जा रही है। तो देखो ऑनरेबल प्रेसिडेंट ने Article 217 क्लॉज 1 का उपयोग करते हुए अपॉइंट किया है श्रीमती जस्टिस विमला एस कपूर को, जो कि एडिशनल जज हैं छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट की। इन्हें छत्तीसगढ़ की हाई कोर्ट के जज के तौर पर जो है वो इन्हें, यानी कि एडिशनल जज को जज के तौर पर अपॉइंट कर दिया है। तो Article 217 क्लॉज 1 का उपयोग करते हुए, दैट्स वाई ये टॉपिक Article 217 क्लॉज 1 का हमें देखने को मिला था, तो जिसकी एक आपको जानकारी होनी चाहिए। अब महाराष्ट्र की टू चाइल्ड नॉर्म्स की हम लोग बात करेंगे गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए जो हमें देखने को मिल रही है। तो हाल ही में महाराष्ट्र जेल विभाग की एक महिला अधिकारी को सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। Women officer Maharashtra prison department की जो है उन्हें डिसमिस कर दिया है उनकी सर्विस से, क्योंकि विभाग द्वारा की गई एक जांच में पता चला कि महिला अधिकारी ने महाराष्ट्र सिविल सेवा छोटे परिवार की घोषणा नियमों का उल्लंघन करते हुए अधिकारियों से अपने 3 बच्चे होने की बात छुपाई थी। तो महिला ने छुपाया था उनकी, उनके 3 बच्चे नहीं हैं, उनके 2 ही बच्चे हैं, यानी कि उनके 3 बच्चे की बात महिला ने छुपाई थी अधिकारियों से Maharashtra civil services declaration of small family rules के तहत। तो उन्होंने इस चीज का उल्लंघन किया, इसको देखते हुए जो महिला अधिकारी हैं उनको बर्खास्त कर दिया, निकाल दिया जॉब से, सर्विस से। तो देखो कितनी बड़ी बात है, 3 बच्चे होने पर निकाल दिया गया। और ये, ये चीज जो है वो, ये रूल जो है वो अब इन प्रैक्टिस लागू हो गए हैं। इसका एक एग्जाम्पल आपके सामने है जिसको आप मेंस में उपयोग कर सकते हैं। तो ये किस प्रकार की पॉलिसी है इसको हम लोग समझते हैं कि क्या है ये two children service rule Maharashtra government employees के लिए। तो देखो वर्ष 2005 में महाराष्ट्र सिविल सेवा छोटे परिवार की घोषणा नियमों के तहत एक छोटे परिवार को पति, पत्नी और 2 बच्चों के रूप में परिभाषित किया गया है कि Maharashtra civil services declaration of small family rules 2005 जो है इसने डिफाइन किया है कि एक स्मॉल फैमिली वो होगी जिसमें एक वाइफ होंगे, हस्बैंड होंगे और 2 बच्चे होंगे, हम दो हमारे दो वाली पॉलिसी। इसमें कहा गया है कि वर्ष 2005 के बाद से यदि किसी व्यक्ति के 2 से ज्यादा बच्चे होने पर वह व्यक्ति महाराष्ट्र सरकार के अधीन नौकरी पाने का पात्र नहीं होगा। तो महाराष्ट्र सरकार ऐसे व्यक्ति को जॉब नहीं प्रोवाइड कराएगी जिस व्यक्ति के 2 से ज्यादा बच्चे हैं। तो ये बेसिकली सरकार की एक अप्रोच है पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की, तो उसको लेकर सरकार ने ये चीज, ये रूल्स बनाए थे। और ये रूल जो है वो इन प्रैक्टिस भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, जिसका एक अभी एग्जाम्पल या घटना जिसकी हमें देखने को मिली। और डेफिनेशन जो है वो चाइल्ड की इस रूल्स के तहत, तो उसमें एडॉप्टेड चिल्ड्रन इंक्लूडेड नहीं है, तो इन नियमों में गोद लिए गए बच्चे शामिल नहीं है। यानी कि अगर कोई व्यक्ति के ऑलरेडी दो बच्चे हैं और तीसरा बच्चा अगर उनको चाहिए और उन्होंने गोद लिया है तो फिर वो जायज रहेगा, यानी कि उनको फिर इस रूल के तहत निकाला नहीं जाएगा सामने वाले व्यक्ति को। इसमें बायोलॉजिकल चाइल्ड की मेनली बात हो रही है समझने के लिए आपके, ठीक है। आपको बता दें महाराष्ट्र और देश के कुछ चुनिंदा राज्यों में से एक है जहां सरकारी नौकरियों में नियुक्ति तथा स्थानीय सरकारी निकायों के चुनाव में दो बच्चों की नीति लागू है। तो महाराष्ट्र कुछ स्टेट में, कुछ स्टेट में से ऐसी स्टेट है जहां पर two children policy government jobs के अपॉइंटमेंट के लिए और इवन लोकल गवर्नमेंट बॉडीज के इलेक्शन के लिए भी लागू है। यानी कि जो महाराष्ट्र के अंदर जो इलेक्शन होते हैं, जो पॉलिटिकल Leaders जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो इलेक्ट होकर आते हैं, तो कुछ लोकल गवर्नमेंट बॉडीज के लिए ये वाला टू चिल्ड्रन पॉलिसी जो है वो एप्लीकेबल है। और दो बच्चों की जो नीति है उसे लागू करने वाले अन्य राज्य कौन से कौन से और दूसरी कौन सी स्टेट्स हैं जहां पर ये दो बच्चों वाली नीति लागू है, तो याद रखना इन स्टेट्स के नाम: राजस्थान, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात, ओडिशा, उत्तराखंड और Assam के अंदर अभी रिसेंटली ही इसे इंप्लीमेंट किया गया है, राइट। ये चीज याद है, याद रखिएगा ये स्टेट के नाम, क्योंकि पूछे जा सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। अभी ये टॉपिक news में भी आया और ये एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, ठीक है। और पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper three. Python five की हम लोग बात करेंगे। Python 5 तो डीआरडीओ ने कंडक्ट किया है अपने मेडन ट्रायल को। हाल ही में डीआरडीओ द्वारा हवा से हवा में मार करने वाली missile, air to air missile है ये। Python 5 क्या है? एयर टू एयर मिसाइल है, हवा से हवा में वार करने वाली मिसाइल। इसका पहला परीक्षण किया गया। और पाइथन जो है इजराइल के हथियार निर्माता राफेल डिफेंस सिस्टम द्वारा निर्मित हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलों के समूह की मिसाइल है। तो पाइथन जो है वो एयर टू एयर मिसाइल की एक ऐसी फैमिली है जिसे Israeli weapon manufacturer Rafael advance defence system के द्वारा बनाया गया है। Python 5 दुश्मन के विमानों को बहुत कम दूरी से और लगभग दृश्य सीमा से परे मार करने में सक्षम है। तो वेरी शॉर्ट रेंज और नियर बियॉन्ड विजुअल रेंज पर अटैक करने के लिए सक्षम है Python 5 मिसाइल। तो ये कुछ बेसिक से फैक्ट है Python 5 मिसाइल से रिलेटेड जिसकी आपको जानकारी होनी चाहिए। अब Exercise Varuna 2021 की अब हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो ये एक इंडो फ्रेंच नेवल एक्सरसाइज हम लोग को देखने को मिलती है। भारतीय और फ्रांसीसी नौसेना के बीच हर साल होने वाली ये एक एक्सरसाइज हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। और 2021 इसका 19वां एडिशन है इस एक्सरसाइज का, जो कि अरेबियन सी पर कंडक्ट हुआ है। That's why ये टॉपिक देखने को मिला। याद रखिएगा ये चीज पूछी जाएगी, Exercise Varuna जो है वो किसके बीच में होती है, तो फ्रांस और इंडिया के बीच में। फ्रांस ध्यान में रखना।
ठीक है। और ये नेवल एक्सरसाइज है, ये भी ध्यान में रखना। अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं CoWIN के बारे में कि CoWIN क्या है। तो क्लाउड बेस्ड आईटी सोल्यूशन है, प्लानिंग, इंप्लीमेंटेशन, मॉनिटरिंग और इवैल्यूएट करने का कोविड नाइनटीन के वैक्सीनेशन को, कोविड नाइनटीन का जो टीकाकरण हो रहा है उसकी जो योजना है तो उसको इंप्लीमेंट करना, उसकी निगरानी रखना, वो उसको इवैल्यूएट करना, उसका मूल्यांकन करना, इसके लिए ये एक क्लाउड बेस्ड आईटी सोल्यूशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। CoWIN प्लेटफॉर्म जो है इसे ministry of health and family welfare के द्वारा ओन किया गया, यानी कि इसके अधीन आता है ये, family ministry of family health and family welfare के अंडर आता है ये। तो क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे आ जाते हैं कि CoWIN जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर है, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इस, इस पर्टिकुलर CoWIN प्लेटफॉर्म के थ्रू चेक किया जा सकता है कि कहां पर, किस जगह पर कितना टीकाकरण हो रहा है, कितने नंबर्स में वैक्सीन लगाई जा रही है, तो ये पूरा डेटा जो है वो इस प्लेटफॉर्म के जरिए मिलता है सरकार को। अब बात करेंगे Aditya-L1 Support Cell की, तो इसको समझते हैं ये क्या है। तो Aditya-L1 Support Cell एक कम्युनिटी सर्विस सेंटर है जो कि सेटअप किया गया है कि सभी के सभी डेटा जो है, मतलब इंडिया की पहली डेडिकेटेड सोलर स्पेस मिशन का वो एक ही जगह पर आए, एक ही सिंगल वेब बेस्ड इंटरफेस पर हमें देखने को मिले। देखो आदित्य मिशन से रिलेटेड लगातार तीन से चार दिन में हमने देखा कि एक टॉपिक तीन चार दिन पहले ही डिस्कस किया था, मेरे ख्याल से उस अभी दो तीन दिन पहले ही हुआ है शायद, कि आदित्य मिशन के बारे में हमने कवर किया हुआ था एक टॉपिक, उसके एक सेंटर की बात करी थी। अब इसके एक सपोर्ट सेल की यहाँ पर बात हो रही है कि भारत का जो पहला सौर्य अंतरिक्ष मिशन हम लोग को देखने को मिलने वाला है, तो उससे प्राप्त होने वाले आंकड़ों का एक वेब इंटरफेस पर इकट्ठा करने के लिए स्थापित किया गया ये कम्युनिटी सर्विस सेंटर है। यानी कि जितना भी डेटा हम लोग को आदित्य मिशन के थ्रू मिलेगा, क्योंकि हमारा आदित्य मिशन जो है वो सोलार मिशन है, हम लोग सूर्य का डेटा जो है वो कलेक्ट करने वाले हैं, सूर्य के ऊपर रिसर्च एनालिसिस कंडक्ट करने वाले हैं, तो उससे आने वाला जितना भी डेटा होगा वो इस वेबसाइट पर कलेक्ट होगा, एक सिंगल जगह पर कलेक्ट होगा। तो इसको लेकर ये Aditya support, Aditya-L1 Support Cell हम लोग को देखने को मिल रहा है। और ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है इसरो का, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का और Aryabhatta research institute of observational science का, एरिस का, राइट। और जो भी इंटरेस्टेड इंडिविजुअल है जिसे साइंटिफिक एनालिसिस इस डेटा का कंडक्ट करना है, परफॉर्म करना है, यानी कि कोई भी व्यक्ति जिसे ये डेटा देखना है, उसका एनालिसिस करना है कि किस प्रकार से साइंटिस्ट रिसर्चर को आदित्य मिशन के थ्रू डेटा प्राप्त हो रहा है, तो वो भी जो है वो डेटा हासिल कर सकते हैं। तो सभी इंडिविजुअल के लिए ओपन रहेगा, तो ये बहुत अच्छी बात है। और Aditya-L1 मिशन के बारे में मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ, एक बार फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। तो इंडिया का पहला सोलर मिशन ये हम लोग को देखने को मिल रहा है, पहला सौर्य मिशन है ये। ये लॉन्च किया जाएगा P S L V polar satellite launch vehicle के द्वारा एक्सएल कॉन्फ़िगरेशन में, और सात पेलोड्स इसके अंदर हमें देखने को मिलेंगे। ये सूर्य के कोरोना की स्टडी करेगा, सोलार से निकलने वाला जो एमिशन हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि सोलार की जो वेव्स आती हैं हम तक पहुंचती हैं, तो उसको स्टडी करेगा। क्योंकि देखो सोलार की जो वेव्स होती हैं वो हमारे धरती के जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो हमारी धरती की जो होती है उसको हार्म करती है, और इवन ये सोलार वेव्स जो है वो काफी सारी हमारी सैटेलाइट्स को और इवन हमारे स्पेस मिशन को भी इंपैक्ट करती हैं, राइट। तो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड हो गई, तो इनको कई बार हमने देखा है कि शॉक्स वगैरह रिकॉर्ड किए गए कि जिससे पता लगा है कि सोलार वेव्स के कारण या सोलार बर्स्ट के कारण हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पर इंपैक्ट पड़ा है, तो उसकी ये स्टडी कंडक्ट करेगा, राइट। ये मिशन सोलार विंड्स को स्टडी कंडक्ट करेगा, सोलार फ्लेयर्स की, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बात करी, सोलार विंड और फ्लेयर्स की, और कोरोनल मास इजेक्शन की स्टडी कंडक्ट करेगा। तो ये राउंड द क्लॉक जो है वो सूर्य की इमेजेस भी लेता रहेगा, यानी कि सूर्य की इमेजिंग करेगा, यानी कि उसकी तस्वीरें लेता रहेगा, राइट, चौबीसों घंटे, और उसका डेटा जो है वो इस वेबसाइट पर कलेक्ट होता रहेगा, जिसके बारे में मैंने भी आपको बताया, जिस पर काम चल रहा है। और डेटा जो होगा आदित्य मिशन का, ये काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा, और ये पता लगाने के लिए कि सूर्य का जो स्टॉर्म है, यानी कि जो ये हम लोग को देखने को मिलता है कि सूर्य से आने वाले जो तूफान जो होते हैं, इस पर कैसे रोक लगाना है, तो इस पर स्टडी कंडक्ट कर सकेंगे और कैसे हम लोग बचा सकें, क्योंकि मतलब सूर्य और धरती के बीच में हमारी धरती की काफी सारी सैटेलाइट्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, तो इन सैटेलाइट्स को कैसे बचा सकें, या फिर हम लोग अगर कोई स्पेस का मिशन कंडक्ट कर रहे हैं और उस दौरान अगर ये एकदम से सोलार स्टॉर्म आ जाए, तूफान आ जाए, तो उसकी जानकारी हमें पहले से मिल सके, जिससे कि हमारा मिशन सक्सेसफुल हो सके, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम जो है वो उस मिशन में ना आए। तो ये सब चीज़ों को भी देखेगा ये मिशन, ठीक है। तो ये मिशन का महत्व ये सब चीज़ें हैं जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए, जिस, जिसके बारे में हमने बात करी। ये जो सैटेलाइट है Aditya-L1, तो इसको हम लोग कहाँ पर रखेंगे? तो देखो, सूर्य के बारे में सबसे ज्यादा जानकारी हासिल करने के लिए और बिना किसी आ, मतलब बिना किसी इशू के, आच्छादन के, ग्रहण के, क्योंकि सूर्य पे ग्रहण लगता है तो सूर्य दिखता नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक पॉइंट ऑफ टाइम पर सूर्य जो है उसका डेटा ना मिले सैटेलाइट को, ग्रहण लग जाए तो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सूर्य का लगातार उसकी स्टडी करना महत्वपूर्ण है हमारे लिए, इसलिए Aditya-L1 की जो सैटेलाइट है उसको सूर्य पृथ्वी प्रणाली यानी कि सन अर्थ सिस्टम के लैग्रांजी बिंदु एक, लैग्रेरियन पॉइंट वन के आसपास प्रभामंडल कक्षा में स्थापित किया जाएगा, हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा लैग्रेंजियन पॉइंट जो है सन अर्थ सिस्टम पर, तो वहां पर इसे रखा जाएगा, जिससे कि हमेशा सूर्य जो है वो कांटेक्ट में रहे सैटेलाइट की, या फिर सैटेलाइट हमेशा सूर्य को देखती रहे, राइट। तो ये वाली चीज है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट की सूर्य और सौर्य हवाओं का अध्ययन का क्या कारण है, यानी कि हमें क्यों स्टडी करना चाहिए सन का और सोलार विंड का, तो उसके बारे में एक मैंने आपको जानकारी दे ही दी है, बट फिर भी मैं आपको बता दूं, सूर्य एकमात्र ऐसा स्टार है, ऐसा तारा है जि, जिसके हम काफी करीब हैं और जिसकी हम लोग स्टडी कर सकते हैं, और जिस तारे के साथ हम रहते हैं यानी कि सूर्य, और आप जानते हैं कि सूर्य से ही लाइफ एग्जिस्ट करती है, राइट, क्योंकि लाइफ का जो प्राइमरी सोर्स है यानी कि जीवन का जो प्राइमरी सोर्स है वो क्या है, सूर्य है। सूर्य नहीं होगा तो प्लांट्स नहीं होंगे, लाइफ नहीं होगी, है ना। तो इसका, इसकी स्टडी करके, इसका अध्ययन करके हम पूरे ब्रह्मांड के जितने भी स्टार्स हैं उनके बारे में और ज्यादा जानकारी हासिल कर सकते हैं। सूर्य पृथ्वी पर जीवन के लिए प्रकाश और ऊष्मा का एक स्रोत हम लोग को देखने को मिलता है, लाइट का और हीट का एक सोर्स है सन, राइट, और धरती पर जीवन का सोर्स है। और जितना अधिक हम इसके बारे में जानेंगे उतना ही हम पृथ्वी पर जीवन के विकास के बारे में जान सकते हैं कि इस धरती पर लाइफ जो है वो कैसे डेवलप हुई, तो लाइफ की उत्पत्ति के बारे में हम लोग जान सकेंगे। तो ये इसका एक मेन रीजन है इसको स्टडी करने का, राइट। और यह सौर्य हवाएं का स्रोत है, ये सोर्स है सोलार विंड का, इससे सोलार विंड आती है क्योंकि सूर्य से ये हम लोग को काफ़ी सारी गैसेस देखने को मिलती है, आयनाइज्ड गैसेस हम लोग को देखने को मिलती हैं, आयनीकृत गैसों का प्रभाव होता है सूर्य से, सूर्य काफ़ी सारी आयनाइज्ड गैसेस जो है वो भेजती है। और ये सौर्य हवाएं 500 किलोमीटर प्रति सेकंड यानी कि 1 मिलियन मील प्रति घंटे से ज़्यादा की गति से पृथ्वी की ओर प्रभावित होती हैं। 500 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से धरती की तरफ आती हैं और इतनी स्पीड से जब ये आएंगी और उस बीच अगर कोई सैटेलाइट होगी तो वो तो हार्म करेगी सैटेलाइट को। और ऐसा हुआ भी है कि काफ़ी सारी सैटेलाइट को नुकसान पहुंचा है सोलार विंड के कारण। और सौर्य हवाएं में व्यवधान होने से यानी कि सोलार विंड जब, अ, में जब डिस्टर्बेंस होता है तो धरती की मैग्नेटिक फील्ड है, वो चीज़ मैं अभी आपको समझा रहा था, चुंबकीय क्षेत्र जो पृथ्वी का है वो अस्थिर हो जाती है, राइट, यानी कि उसमें वो शेक होने लगती है और ये पंप कर देती है एनर्जी को रेडिएशन बेल्ट में, जो कि एक पार्ट है जो कि नियर अर्थ स्पेस में चेंजेस के कारण हम लोग को देखने को मिलता है, जिसे स्पेस वेदर हम लोग कहते हैं, यानी कि स्पेस के वेदर में ये डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देती है, जैसा मैं आपको पहले समझा रहा था। और इससे सैटेलाइट्स पर भी इफेक्ट होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि स्पेस वेदर में जो चेंज होते हैं तो जो भी सैटेलाइट स्पेस पर ऑर्बिट कर रही होती है तो उसकी लाइफ भी कम हो जाती है, राइट। इवन उसके जो उसमें लगे हुए जो इलेक्ट्रॉनिक्स जो होते हैं उसमें इंटरफेरेंस होने लगता है, राइट। और जितना हम लोग जानेंगे कि ये स्पेस का वेदर के चेंज होने का क्या कारण है, और अगर हम उसे पहले से प्रेडिक्ट कर लेंगे तो हमारी सैटेलाइट्स को हम प्रोटेक्ट कर सकेंगे बेटर तरीके से, राइट। तो ये चीज़ है इसकी। और सेफ्टी और प्रिपेयर्डनेस की भी बात होती है, सुरक्षा और तत्परता की भी बात होती है। तो सोलार विंड जो होती है वो स्पेस के एनवायरनमेंट को डोमिनेट करती है, यानी कि सबसे ज़्यादा स्पेस में अगर कभी भी डिस्टर्बेंस होगा तो वो सोलार विंड के कारण ही मेनली होता है। तो अगर हम अपने स्पेसक्राफ्ट को और एस्ट्रोनॉट्स को ऊपर भेजते हैं, राइट, स्पेस पर भेजते हैं, तो हमें स्पेस के एनवायरनमेंट को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एकदम से उसमें अगर डिस्टर्बेंस आ गया तो एक बड़ी घटना जो है वो घट सकती है, और ऐसे केसेस पहले भी देखने को मिल चुके हैं। तो इसलिए सेफ्टी और प्रिपेयर्डनेस के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम सोलार विंड की स्टडी करें। तो ये चीज़ है गाइस जिसके बारे में आप लोग को एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तो काफ़ी डिटेल में हम लोगों ने इस Aditya-L1 मिशन के बारे में चर्चा करी और ये भी जाना कि क्यों सूर्य की स्टडी करना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। गाइस अब बात करेंगे Agriculture Infrastructure Fund के बारे में। तो देखो ये वाला जो टॉपिक है ये आ, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि इसके नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि कृषि अवसंरचना निधि जो है वो क्या होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड क्या होता है। तो एग्रीकल्चर में इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए ये फंड हमें देखने को मिलता है। अब ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि ये फंड जो है वो 8000 करोड़ से ऊपर बढ़ चुका है, 8000 करोड़ रुपए का आंकड़ा इसने पार कर लिया है। अभी तक आठ हज़ार 665 एप्लीकेशन प्राप्त हुई हैं जो कि 8,216 करोड़ रुपए की बताई गई हैं, राइट। और लार्जेस्ट शेयर जो है वो प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी का 58% है, फिर एग्री एंटरप्रेन्योर्स का 24% और इंडिविजुअल फार्मर्स का 13% है इस फंड के अंदर। बट मैं आपको फंड की डिटेल्स बताता हूँ कि ये फंड में हम लोग को क्या चीज़ देखने को मिलती है। तो ये एक मीडियम और long term debt financing facility है जो काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स होते हैं पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के और कम्युनिटी फार्मिंग के जो एसेट्स होते हैं, जो सामान वगैरह जो होते हैं, तो उनमें इन्वेस्टमेंट के लिए ये फंड है। इवन इस फंड का उपयोग किया जाता है जैसे कि फार्मर्स वगैरह है वो बैंक से लोन लेते हैं तो इंटरेस्ट सबवेंशन के लिए भी, जैसे कि, अ, फार्मर्स को लोन पर सब्सिडी मिल जाए, राइट। और वो जो सब्सिडी जो होती है ऑब्वियसली बात है कि वो सब्सिडी सरकार को पे करनी पड़ती है, तो सरकार जो है वो इस फंड के उपयोग से जो बैंक्स वगैरह जो होती हैं उनको जो भी किसान को जो लाभ मिल रहा है, यानी कि किसान को जो इंटरेस्ट में डिस्काउंट मिल रहा है, उसकी भरपाई इस फंड से निकालकर सरकार करती है बैंकों को, राइट। और क्रेडिट गारंटी कि लोन जो है वो किसानों को इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए या जो ये वाला जो प्रोजेक्ट्स वगैरह जो होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो होते हैं, अ, अ, जो एग्रीकल्चर के लिए, तो उसके लिए जो फंडिंग वगैरह जो होती है वो इससे की जा सके, तो इसके लिए ये फंड लाया गया है। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, इसका ड्यूरेशन जो है वो 10 सालों का है, 2020 से लेकर 2029 तक का हम लोग को देखने को मिल रहा है। इस स्कीम के अंडर 1 लाख करोड़ रुपए प्रोवाइड किए जा रहे हैं बैंक्स के द्वारा और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा लोन के तौर पर, और इस पे 3% हर साल का इंटरेस्ट सबवेंशन यानी कि 3% की सब्सिडी लोन पर जो है वो प्रोवाइड की जा रही है, और क्रेडिट गारंटी प्रोवाइड किया जा रहा है किसानों को जो भी लोन्स 2 करोड़ रुपए तक के होंगे, अ, प्रोजेक्ट्स के लिए, तो उस पर जो है ये गारंटी प्रोवाइड की जा रही है, राइट। तो ये वाली चीज़ आप लोग को इसकी पता होनी चाहिए। और एलिजिबल बेनिफिशरीज कौन-कौन से हैं, तो फार्मर्स हैं, एफपीओ हैं यानी कि फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन, पीएसीज हैं, मार्केट कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप हैं, मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी हैं, एग्री एंटरप्रेन्योर्स हैं, स्टार्टअप्स हैं, सेंट्रल और स्टेट एजेंसी है, लोकल बॉडी है, राइट। और sponsored, uh, public private partnership projects जो होते हैं लोकल बॉडी के, तो ये सब जो है इनको मिल जाएगा लोन, राइट, या बेनिफिट मिल जाएगा इस फंड का, राइट। तो ये वाली चीज़ हम लोग को इसकी देखने को मिलती है। और इंटरेस्ट सबवेंशन क्या होता है, तो सभी लोन जो है इस फाइनेंसिंग फैसिलिटी के अंदर उसमें इंटरेस्ट सबवेंशन 3% पर एनम का है। इस पे 2 करोड़ रुपए तक की लिमिट है, यानी कि 2 करोड़ रुपए तक के लोन के लिए 3% की इंटरेस्ट सब्सिडी मिलेगी। और ये सबवेंशन जो होगा वो मैक्सिमम 7 सालों के पीरियड के लिए प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि सब्सिडी जो होगी लोन के ऊपर वो मैक्सिमम 7 सालों तक दी जाएगी। तो ये ब्याज पे छूट की यहाँ पर बात हो रही है। क्रेडिट गारंटी की बात हुई है यहाँ पर, क्रेडिट गारंटी का जो कवरेज है वो एलिजिबल बोरोवर्स के लिए, यानी कि ये सब जो एलिजिबल बोरोवर्स की हम लोगों ने बात करी, तो इनके लिए फाइनेंसिंग फैसिलिटी के तौर पर काम करेगा। और ये C G T M S E scheme जो है उसके तहत 2 करोड़ रुपए तक के लोन की गारंटी प्रोवाइड की जाएगी। अब C G T M S E scheme जो है वो है credit guarantee fund trust for micro and small entrepreneurs. तो अभी मैंने आपको बताया था कि हम लोग को जो ये देखने को मिलता है एक मिनट रुको, मैं आपको बताता हूँ ये वाली चीज़, ये कि ये वाली जो स्कीम है C G T M S E, यानी कि स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स के लिए, माइक्रो और स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स के लिए दो करोड़ रुपए तक के लोन की क्रेडिट गारंटी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। तो आगे था इसलिए मैंने यहाँ पर इसको एक्सप्लेन नहीं किया, राइट। तो ये चीज़ आप थोड़ी सी ध्यान में रखना कि credit guarantee, credit guarantee fund trust for micro and small entrepreneurs scheme के तहत दो करोड़ रुपए तक के लोन की जो है वो गारंटी, क्रेडिट गारंटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। और फी जो होगी इस कवरेज के लिए वो सरकार के द्वारा पे की जाएगी। और अगर फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन की बात होती है तो उनके लिए क्रेडिट गारंटी जो है वो इस फैसिलिटी के through farmer produce organisation promotion scheme जो department of agriculture cooperation and farmers welfare की है, तो उसके थ्रू इनका लोन जो है या लोन की फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी, यानी कि इस वेलफेयर के थ्रू, राइट, इस डिपार्टमेंट के थ्रू इनकी जो एफपीओ प्रमोशन स्कीम है उसके तहत इनको दिया जाएगा ये वाली फैसिलिटी, राइट, क्रेडिट गारंटी की एफपीओ के लिए। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई है। इसके अलावा फंड को मैनेज करने के लिए हमें क्या चीज़ देखने को मिल रही है, तो फंड को मैनेज और मॉनिटर किया जाएगा online management information system platform के थ्रू। नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल की मॉनिटरिंग कमेटी सेटअप की जाएंगी, ये इंश्योर करने के लिए कि रियल टाइम बेसिस पर इस फंड को जो है वो मैनेज किया जाए और मॉनिटर किया जाए, राइट। तो ये वाली चीज़ है जिसकी आप लोग को जानकारी होनी चाहिए। और इसी के साथ ये पूरा टॉपिक हमारा खत्म होता है और आज के लेक्चर भी इसी के साथ एंड होता है, राइट। बट आपको देखो Agriculture Infrastructure Fund में सिंपल सी चीजें जाननी है। देखो इसमें है तो काफी सारी डिटेल्स, इसमें दो तीन चीज ध्यान में रखो आप कि मैं आपको बताता हूं कि एग्रीकल्चर जो है उसके एसेट्स जो होते हैं, उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है पोस्ट हार्वेस्ट का, राइट, जैसे कि हार्वेस्टर हो गए, मशीनरी हो गई, तो ये सब क्या है, ये सब एसेट्स हैं। तो इनके लिए अगर मैंने आपको बताया कि ये जो बेनिफिशरीज हैं इनके लिए मैंने हमने बात करी फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन की, फार्मर्स की, कोऑपरेटिव सोसाइटी की, तो ये सब जितने भी बेनिफिशरी हैं अगर इनको लोन चाहिए तो उनको लोन मिल जाएगा, जिसपे तीन परसेंट का, तीन परसेंट की इंटरेस्ट की छूट उस पर लोन पे उनको मिल जाएगी। और दो करोड़ रुपए तक का इनको लोन, मतलब क्रेडिट गारंटी इनको दो करोड़ रुपए तक की मिल जाएगी अगर ये इन्वेस्ट करना चाहते हैं Agriculture Infrastructure के ऊपर तो, राइट। तो सिंपल सी चीज ये है इसके अंदर। और बाकी आपको उन पचड़ों में नहीं पड़ना कि क्रेडिट गारंटी स्कीम जो है उसके थ्रू, सिर्फ सिंपल सी आंकड़े की बात ध्यान में रखना, दो करोड़ रुपए तक के लोन की क्रेडिट गारंटी की बात कर रहा है Agriculture Infrastructure Fund कि इसमें आने वाले पैसों से ये लोन दिया जाएगा। और ये जो फंड जो होगा ये बैंक्स मैनेज करेंगी, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मैनेज करेगी, राइट। और एफपीओ वगैरह को लोन देने के लिए हमें देखने को मिलता है कि एक एफपीओ प्रमोशन स्कीम है जो कि उन्हें क्रेडिट गारंटी ऑफर करती है एफपीओ को। और इसके अलावा जो मतलब सी जी टी एम एस ई जो हमें देखने को मिलती है credit guarantee fund trust for micro and small entrepreneurs scheme, तो ये दो करोड़ रुपए तक का लोन जो है वो ऑफर करती है एलिजिबल बोरोवर्स को, ठीक है। तो ये वाली चीज है। तो क्रेडिट गारंटी इस C G T M S E के थ्रू हो रही है, इस स्कीम के थ्रू हो रही है 2 करोड़ रुपए तक की, और इंटरेस्ट सबवेंशन 3% का हमें देखने को मिल रहा है, जिसमें लिमिट 2 करोड़ रुपए लगाई गई है और 7 साल तक के लिए इंटरेस्ट सबवेंशन बताया गया है, ठीक है। तो ये वाली चीज है, इसकी आप लोग को एक जानकारी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ अपना आज का लेक्चर जो है वो फिनिश होता है। और बाकी मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए, अगर आपको अच्छे से क्लियर हुए हैं तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर गाइस जरूर कीजिएगा लेक्चर को। और आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है आज के लिए, अर्थक्वेक के बारे में पूरी डिटेल में, यानी कि अर्थक्वेक का जो पूरा कंप्लीट चैप्टर है civil services के लिए, वो रिवाइज कर लो आज ही के आज। ये लक्ष्मीकांत, सॉरी, जीसी लियोंग के अंदर आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये, ये वाला टॉपिक अर्थक्वेक का, ठीक है, जीसी लियोंग जो बुक है उसमें ये टॉपिक आपको मिल जाएगा और एनसीईआरटी में भी आपको मिल जाएगा। तो अर्थक्वेक के बारे में पूरी डिटेल आज के आज ही कवर कर लो, उससे रिलेटेड नोट्स बना लो, अगर नहीं बनाए तो। वैसे तो अभी आपका, अगर आप 2021 में अपीयर हो रहे होंगे तो ऑलरेडी आपने पढ़ चुका होगा, बना लिया होगा, तो रिवीजन कर लो। और अगर आप Prepration कर रहे हैं 2022 की, तो अर्थक्वेक के बारे में आज ही पढ़ लो डिटेल में। और UPSC civil services 2021 में अगर आप अपीयर हो रहे हैं, Test Series ज्वाइन करिए। टोटल 25 टेस्ट हैं, हर एक टेस्ट 100 क्वेश्चन का है, 15 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हैं, 100 फुल लेंथ टेस्ट है, हर एक टेस्ट का डिटेल सोल्यूशन दिया जा रहा है, डेली टारगेट्स आपको दिए जा रहे हैं। इन डेली टारगेट्स के अकॉर्डिंग अगर आप अपनी तैयारी करेंगे, पढ़ाई करेंगे, तो UPSC 2021 से पहले आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और काफी अच्छी Test Series है ये, इंग्लिश हिंदी दोनों में है, जरूर ज्वाइन करिए। सी सेट में अगर आप कमजोर हैं तो सी सेट का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। हिस्ट्री में अगर आप कमजोर हैं तो हिस्ट्री का पूरा कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। बाकायदा इसके डेमोज भी अवेलेबल हैं, डेमो भी आप ले सकते हैं। और सोशियोलॉजी अगर आपको ऑप्शन है तो डेफिनेटली इसको ज्वाइन करिए। और nine seven one three two eight two eight three eight ये मेरा नंबर है, इस नंबर को सेव कर लीजिए अपने पास। मैं आपको बताऊंगा इस नंबर के थ्रू आप कैसे कांटेक्ट कर सकते हैं। But before that, current affairs का पीडीएफ पेड पैकेज अगर आपको चाहिए तो मात्र 100 रुपीज पर मंथ की फीस में डेली लेक्चर्स की आपको पीडीएफ मिलती है, आपको हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, वीकली कंपाइलेशन आपको दिया जाता है पीडीएफ का, और आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है। इतना सब कुछ मात्र 100 रुपीज पर मंथ की फीस में। एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप ले सकते हैं। और, अ, Current Affairs के प्रैक्टिस क्वेश्चंस अगर आपको चाहिए तो वो फैसिलिटी भी आपके लिए अवेलेबल है। और, अ, कोई भी अगर समस्या आती है पेड पैकेज को लेने में तो ये नंबर जो मैंने आपको बताया था, इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू या एसएमएस के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे, अ, नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.